हेलो स्टूडेंट, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में पुनः welcome है। आज हम लोग अपना पढ़ेंगे पार्ट सेवन रिएक्शन मैकेनिज्म का carbanion के बारे में। तो हमने कार्बोकेटायन के बारे में पिछले क्लास में पढ़ लिए थे। कार्बोकेटायन क्या होते हैं, उनकी स्टोइकियोमेट्री क्या होती है, कितने टाइप के होते हैं, स्टेबिलिटी क्या होती है, किन किन बातों पर डिपेंड करती है स्टेबिलिटी, फिर रिएक्शन कौन सा कौन सा देते हैं। तो वही चीज हम फिर आज पढ़ेंगे, लेकिन carbanion के बारे में। तो फर्स्ट थिंग, carbanion क्या होता है, फिर कितने टाइप का होता है, फिर स्टोइकियोमेट्री क्या है इसकी, फिर, अ, स्टेबिलिटी क्या है, और फिर इसकी रिएक्शन क्या है। तो carbanion क्या होता है, तो carbanion क्या होता है, carbanion में कार्बन के पास, एक कार्बन के पास आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो होते हैं, छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता था उस केस में, कार्बोकेटायन के केस में। इसमें होता है आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन, बट तीन पेयर मतलब छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो कोवलेंट बॉन्ड के रूप में होता है, और जो दो हो रहा है, दो बच रहा है, वह दो कोवलेंट बॉन्ड के रूप में नहीं होता है, बल्कि वो एक्सक्लूसिवली कार्बो, कार्बन के ऊपर निगेटिव चार्ज के रूप में रहता है। ठीक है, तो दो, दो चार, दो छह, छह इलेक्ट्रॉन जो है वो कोवलेंट बॉन्ड के रूप में है, बट दो इलेक्ट्रॉन जो है वह निगेटिव चार्ज के रूप में है, एक्सक्लूसिवली कार्बन के रूप में है। तो इस चीज, इस स्पीसीज को हम लोग बोलते हैं कार्बोकेटायन। और ये जो होते हैं लेविस बेस, ठीक है, लेविस बेस नहीं बोल के, हाँ लेविस बेस के रूप में और स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल के रूप में वर्क करते हैं। ठीक है, जो carbanion होते हैं वह लेविस बेस यानी अपना इलेक्ट्रॉन पेयर दे सकते हैं और इलेक्ट्रोफाइल को एक्सेप्ट कर सकते हैं, एच प्लस को एक्सेप्ट कर सकते हैं, और स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल हैं ये, ठीक है, कार्बोकेटायन। और वही अनस्टेबल है, स्टेबल होते, होते हैं तुरंत। तो carbanion क्या होता है, carbanion में एक कार्बन जो होता है, जो मोस्ट ऑफ the carbon में से एक कार्बन कोई होगा, उसके पास आठ वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो होंगे अन्य कार्बन के मुकाबले, लेकिन छह कार्बन, छह जो है वह कोवलेंट बॉन्ड बनाएँगे और दो इलेक्ट्रॉन उसके ऊपर होगा निगेटिव चार्ज के रूप में।
और carbanion में ये जो निगेटिव चार्ज के कारण ये लेविस बेस के रूप में बिहेव करता है और एज स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल के रूप में भी ये बिहेव करता है, ठीक है। ये हो गया carbanion का प्रॉपर्टी, carbanion के बारे में। अब हम लोग देखते हैं carbanion के बारे में। तो टाइप देखते हैं कार्बोकेटायन का। ये जो कार्बोकेटायन है, इस कार्बोकेटायन को हम लोग बोलते हैं एल्किल कार्बोकेटायन, ठीक है। क्या बोलते हैं? एल्किल। डबल बॉन्ड वाले जो होगा उसको हम लोग बोलेंगे वाइनिल कार्बोकेटायन, और ट्रिपल बॉन्ड वाले को हम लोग बोलेंगे, अ, एसिटिलीन कार्बोकेटायन। इसका नाम हो गया वाइनिल carbanion, इसका नाम हो गया एल्किल carbanion, और इसका नाम हो गया एसिटिलीनिक carbanion. तो ये हो गया हमारे carbanion के बारे में। अब हम लोग देखते हैं स्टीरियोकेमिस्ट्री कि carbanion में कार्बन जो होता है वो उसका क्या हाइब्रिडेशन होता है, कैसे बॉन्डिंग होता है। तो हमारा हेडिंग है स्टीरियो केमिस्ट्री, ठीक है, ऑफ carbanion. तो एल्किल carbanion की बात कर रहे हैं। एल्किल carbanion में, एल्किल carbanion में जो कार्बन होता है वह होता है sp3 hybridise, दो एक दो तीन चार, चार तो sp3 hybridise, यानी जो संकरण होता है, संकरण या हाइब्रिडेशन, वो क्या होता है? sp3 होता है। और sp3 के कारण अब इसका ये टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर हो गया, तो टेट्राहेड्रल, ठीक है। sp3 का जो चार ऑर्बिटल है, एक एस तीन पी, तो चार ऑर्बिटल में तीन ऑर्बिटल तो अन्य एटम के साथ, जैसे इसके हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाने में है, और चौथे में वह हमारा इलेक्ट्रॉन जो है दोनों वो रह रहा है। जैसे इस केस का स्ट्रक्चर बनाएँगे तो एक तो, एक तो टेट्राहेड्रल है, टेट्राहेड्रल मतलब, अ, प्लेन से बाहर होगा, नॉन प्लेनर होगा। टेट्राहेड्रल मतलब क्या होगा? नॉन प्लेनर, तो एक चेन से बाहर होगा, हम्म, चेन से कर रहे हैं, प्लेन से बाहर होगा, एक प्लेन, प्लेन के आगे होगा, एक प्लेन पे होगा, और एक ऑर्बिटल पे वो इलेक्ट्रॉन होगा। मतलब क्या समझे आप कि carbanion में कार्बन का जो है हाइब्रिडेशन होता है वो sp3 होता है, और चार ऑर्बिटल sp3 के कितने ऑर्बिटल होते हैं? चार। चार में से तीन ऑर्बिटल के में तो वो बॉन्ड बना लेता है एटम के, लेकिन चौथे ऑर्बिटल में वो दोनों इलेक्ट्रॉन रहता है। और चूँकि sp3 का जो होता है शेप होता है जो ऑर्बिटल का, वो टेट्राहेड्रल होता है, इसीलिए प्लेन से बाहर, मतलब ये कार्बन हो गया, एक हाइड्रोजन प्लेन से बाहर, एक प्लेन के पीछे, एक प्लेन पर, और ये हो गया इसका दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है। एक आपकी ओर हाइड्रोजन, एक हमारे ओर हाइड्रोजन, एक प्लेन पे हाइड्रोजन, और जो लोन पेयर है वो जो दो इलेक्ट्रॉन है वो इसी में पी ऑर्बिटल के रूप में ऊपर है। तो ये स्टीरियोकेमिस्ट्री है इसकी, नॉन प्लेनर होता है ये वाला।
यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, शायद वो फ्लैश लाइट के कारण यहाँ क्लियर नहीं दिख रहा है तो यहाँ बना दे रहे हैं। एक प्लेन के पीछे, एक प्लेन के ऊपर और एक प्लेन पर, और पी ऑर्बिटल में वो हमारा एक दोनों इलेक्ट्रॉन है। तो ये होता है इसका स्ट्रक्चर। नॉन प्लेनर होता है, टेट्राहेड्रल होता है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइज होता है, ठीक है। अब हम लोग इसमें एक और इसका गुण है वो देखते हैं। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा कि जो कार्बोकेटायन में कार्बन होता है वह एस पी थ्री हाइब्रिडाइज होता है और स्ट्रक्चर उसका टेट्राहेड्रल होता है, और टेट्राहेड्रल के होने के कारण ये नॉन प्लेनर होता है, मतलब प्लेन से बाहर हाइड्रोजन या जो भी ग्रुप है वो रहते हैं, और इसका ऐसा शेप होता है। बट अगर ये का, कार्बन का जो ये लोन पेयर है या जो इलेक्ट्रॉन है उसके ऊपर, लोन इलेक्ट्रॉन ही कहेंगे, वो अगर स्टेबलाइज हो गया बाय डीलोकलाइजेशन, अगर कार्बन के ऊपर जो निगेटिव चार्ज है या इलेक्ट्रॉन जो है उसका दो, वो डीलोकलाइज हो गया, स्टेबलाइजेशन कर गया, स्टेबलाइज हो गया बाय डीलोकलाइजेशन, तब इसकी ज्योमेट्री चेंज हो जाएगी। तो जैसे अगर कार्बन इसका स्टेबलाइज हो जा रहा है बाई carbanion बाई डीलोकलाइजेशन, तब इसकी ज्योमेट्री चेंज हो जाएगी और हाइब्रिडेशन भी चेंज हो जाएगा। अगर स्टेबलाइज हो जा रहा है बाई डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, तब ये एस पी थ्री से चेंज हो जाएगा एस पी टू में। एस पी टू मतलब 120 डिग्री, मतलब प्लेनर। तब क्या होगा कि जो ये कार्बन है और जो ये तीनों हाइड्रोजन है वो प्लेन पे आ जाएगा एक, ठीक है, एक प्लेन पे आ जाएगा ट्राइगोनल प्लेनर के रूप में। तब ये दोनों कहाँ गया, तो एस पी टू में एक जो पी होगा एस होगा और दो पी होगा, तो पी का जो तीसरा है जिसे हम कह सकते हैं अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल, उसी अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल में हमारा वो दोनों इलेक्ट्रॉन एज लोन पेयर के रूप में रहेगा, ठीक है। तो ये कह सकते हैं यह है planar sp2 hybridised carbanion, ठीक है। और ये पिरामिडल है, पिरामिडल शेप है इसका जो बनाए थे इसके पहले हम। तो क्या समझे, carbanion जनरली टेट्राहेड्रल या बाई पिरामिडल स्ट्रक्चर में होता है, बट अगर उसका इलेक्ट्रॉन लोन पेयर, अ, स्टेबलाइज हो गया इलेक्ट्रॉन तो एस पी टू हो जाएगा, और तब उसका इलेक्ट्रॉन एज लोन पेयर के रूप में वो पी ऑर्बिटल के रूप में रहेगा, अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल के रूप में। समझ गए। अब बाकी हमारा वो वाला का तो बता ही दिए आपको कि एक प्लेन से बाहर, प्लेन के नीचे, एक प्लेन से एबव, एक प्लेन में और लोन पेयर उसमें रहेंगे, ठीक है। अब बाकी ये सब हाइड्रोजन के साथ S P two, S P three वाला है, तो एस पी थ्री में एक एस होगा और तीन पी होगा, तो एक एस और तीन पी सिग्मा बॉन्ड बना लिए और इसमें वो इलेक्ट्रॉन है। तो ये हाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल में है, ये किसमें है, हाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल में, ठीक है, और ये अनहाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल में है। तो ये इसकी स्टीरियोकेमिस्ट्री है। अब हम देखते हैं कैसे बनता है carbanion, रिएक्शन में किस प्रकार से बनता है। तो ऑलरेडी हम बता चुके हैं, हेट्रोलिटिक फ्लिजन से ही कार्बेटाइन, कार्बोकेटाइन या carbanion बनता है, होमोलिटिक से कार्बन फ्री रेडिकल बनता है। आज फिर आपको रिपीट कर रहे हैं। तब इसमें हम लोग देखते हैं, समझ आ रहा है आपको? ये एकदम समझने वाली चीज है, नहीं समझ आएगा आप अपना कमेंट कीजिए, ठीक है, क्योंकि बहुत, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, छोटी छोटी चीजें हैं, समझना जरूरी है। बहुत आसान लैंग्वेज में समझाने की कोशिश है। अगर दिक्कत है, कोई समस्या है तो आप वीडियो में टाइमिंग के साथ बता दीजिए उसको, और इजी वे में समझाने का कोशिश किया जाएगा और धीरा धीरा समझाने की कोशिश किया जाएगा। तो कैसे बनता है, मतलब फॉर्मेशन ऑफ carbanion, ठीक है, कैसे बनता है। तो पहला है by elimination of hydrogen from certain organic compound, सब कंपाउंड में नहीं, कुछ कार कंपाउंड में अगर H plus निकलता है तो हमारा बनता है carbanion. एग्जाम्पल के तौर पे हम देखेंगे पैरानाइट्रोटोलुइन में, ठीक है, यहाँ पे NO2 ग्रुप लगा दिया गया। ऑलरेडी बता चुके हैं कि NO2 ग्रुप, ग्रुप जो होता है इलेक्ट्रॉन खींचने वाला है, विड्रॉइंग ग्रुप है, तो इलेक्ट्रॉन खींचेगा ये, तो ये वाला बॉन्ड वीक हो जाएगा, ये वाला बॉन्ड वीक हो गया, मतलब कि अगर हम कोई बेस यूज किए बेस, तो उससे जो O H, O H generate होगा वो H प्लस को लेके निकल जाएगा वाटर के रूप में, ठीक है, और इलेक्ट्रॉन दे के जाएगा, इलेक्ट्रॉन दे के जाएगा मतलब यहाँ पे आ गया आपका सी एच और एच और माइनस, बाकी बेंजीन रिंग, और ये हो गया NO2, ठीक है। तो किसी सर्टेन ऑर्गेनिक कंपाउंड से, या अगर एसिडिक हाइड्रोजन है, चूंकि ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है तो ये हाइड्रोजन तीनों में से कोई भी, ये एसिडिक हाइड्रोजन है, ठीक है, ये आसानी से इसको हम क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो अप्रोप्रिएट बेस जैसे हो गया N A O H, K O H या टर्सरी ब्यूटॉक्साइड, इन सब बेस का यूज करके उस एसिडिक हाइड्रोजन को हम लोग निकाल सकते हैं। ओ एच गया, एच को अटैक किया, निकाल लिया और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ चला गया, जिससे उस पर आ गया माइनस चार्ज, ठीक है। एक और एग्जांपल देखिए, इस केस में भी बेस का यूज करेंगे, बेस आएगा एच को देगा, इलेक्ट्रॉन लेके निकल जाएगा और आपका हमारा बन जाएगा यहाँ पर माइनस चार्ज, और ये माइनस चार्ज रेजोनेंस के द्वारा स्टेबल हो जाएगा ये भी। तो सब जगह नहीं बनेगा, सर्टेन कंपाउंड में देखिए माइनस चार्ज जो है वो रेजोनेंस के द्वारा फिर स्टेबल हो रहा है, ये वाला भी माइनस चार्ज रेजोनेंस के द्वारा स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो एसिडिक हाइड्रोजन अगर किसी कंपाउंड में है, मतलब वो स्टेबलाइज हो जा रहा है, अगर, अ, एच प्लस निकलने के बाद से जो बन रहा है एनायन वो स्टेबलाइज हो जा रहा है, तो उस कंपाउंड में हम उस सर्टेन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में कुछ निश्चित कंपाउंड से हम लोग carbanion बना सकते हैं। ये पहला तरीका है। सेकेंड मेथड हम लोग देखते हैं। सेकेंड मेथड से पहले इसको मिटका दिया जाए, ठीक है। तो दूसरा मेथड है हमारा by decomposition of anion, by decomposition of anion, मतलब एनायन कोई प्रेजेंट है हमारा, जैसे यह है हमारा एक एनायन यहाँ पर, ठीक है, तो प्लस चार्ज होगा, एक एक्स्ट्रा है तो, तो ये एज सी ओ टू के रूप में निकल जाएगा, सी ओ टू, इसमें पहले इंसर्शन होगा, फिर ये सी ओ टू के रूप में निकल जाएगा इलेक्ट्रॉन दे के, तो ये आर पे माइनस हो जाएगा और सी ओ टू निकल जाएगा। तो आर पे माइनस मतलब अगर सी एच थ्री है तो C H three minus, C two H five plus C two H five minus बन गया। तो इतने दो तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, carbanion बनाते हैं अपने रिएक्शन में, ठीक है। अब है स्टेबिलिटी ऑफ carbanion. तो ऑलरेडी आपको स्टेबिलिटी पढ़ाया जा चुका है, याद कीजिए जब इंडक्टिव इफेक्ट पढ़ाया गया था तो बताया गया था, याद कीजिए, आप लोग तो पढ़ते नहीं हैं, याद कीजिए carbanion जब पढ़ाया गया था, कार्बोकैटायन carbanion शायद हमने सेकेंड पार्ट या थर्ड पार्ट में पढ़ाया है, आप लोग जाके देख सकते हैं, इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको। ये प्लेलिस्ट इसका बना है रिएक्शन मैकेनिज्म, चैनल के लास्ट में दी-, अ, चैनल के प्लेलिस्ट में होगा, तो सेकेंड पार्ट में आप लोग देखिएगा। लेकिन हम फिर पुनः बता रहे हैं यहाँ पर, वहां पे बस प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी और मिथाइल में बताया गया था, यहाँ पे हम लोग इसको विस्तार से पढ़ेंगे। तो हेडिंग है तीसरा हम लोग का स्टेबिलिटी ऑफ carbanions, ठीक है। तो पहली बात carbanions है क्या, electron rich compounds, electron rich है सब।
और इनके ऊपर जल्दी से कोई इलेक्ट्रोफाइल अटैक कर सकता है, या ये इलेक्ट्रोफाइल पर अटैक कर सकते हैं, रेडली अटैक्ड ऑन इलेक्ट्रोफाइल या बाई इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है। मतलब इलेक्ट्रोफाइल क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट स्पीसीज, और carbanion क्या है, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज। तो ये अटैक कर सकता है इलेक्ट्रोफाइल इस पे, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज पे। तो इसका क्या है कि अगर कोई carbanion है और उसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाया गया है तब तो सही है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉ कर रहा है तो सही है, माइनस इलेक्ट्रॉन खींचने वाला चाहिए। लेकिन अगर कोई इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगाया जा रहा है तो इसकी स्टेबिलिटी घटेगी। तो इसके आधार पर देखा जाए तो, तो इस केस में देखा जाए तो तीन जो है इलेक्ट्रॉन देने वाले ग्रुप लगे हैं, प्लस आई इफेक्ट वाले, तो इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए नहीं, इसको इलेक्ट्रॉन खींचने वाले चाहिए, यानी ये सबसे अनस्टेबल है। और सबसे स्टेबल कौन है, मिथाइल कार्बोकैटायन, ठीक है। तो ये रीजन है, इसमें दो इलेक्ट्रॉन देने वाले लोग हैं यहाँ पे एक, और यहाँ पे एक भी नहीं, तो अच्छा है, इसको इलेक्ट्रॉन नहीं चाहिए क्योंकि इसके पास ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है, गरीब नहीं है, इलेक्ट्रॉन ऑलरेडी है इसके पास, इलेक्ट्रॉन खींचने वाले चाहिए, ठीक है। तो अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दिया जाए तो इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी पहला केस में सभी में। अब हम लोग देखते हैं कि कुछ डिफरेंट carbanion के बीच का स्टेबिलिटी क्या है। तो सबसे स्टेबल जो carbanion होता है ना वो बेंजाइल carbanion है। बेंजाइल हम ऑलरेडी बता चुके हैं, बेंजीन से जुड़े कार्बन को बोलते हैं बेंजाइल। तो ये carbanion सबसे स्टेबल है। इसके बाद से स्टेबिलिटी में हम लोग देखेंगे तो हमारा होगा वाइनिल carbanion, ठीक है। वाइनिल carbanion बता चुके थे आपको, C H two double one C H से जुड़ा हुआ को हम लोग क्या कहेंगे, वाइनिल carbanion, रेजोनेंस के कारण, ठीक है। फिर हम लोग बात करें तो फिनाइल carbanion होगा, फिनाइल मतलब डायरेक्टली रिंग से जुड़े हुए, ये होगा। फिर उसके बाद से बात किया जाए तो साइक्लोप्रोपिल होगा, साइक्लोप्रोपिल, ठीक है, साइक्लोप्रोपिल, हम्म, इसमें ठीक है। फिर एथाइल होगा, एथाइल मतलब ये C H three C H two, ये तो ऑलरेडी बताया जा चुका है। फिर देखा जाए तो ये होगा हमारा आ, इसके बाद से एन प्रोपिल मतलब C H three C H two और सी एच टू ये। फिर उसके बाद से देखा जाए तो नियोपेंटिल उसके पहले भी है आइसोब्यूटिल। आइसो मतलब एक कार्बन बाहर रहेगा और ये आपका हो गया C H C H two C H three और ये हो गया आपका सी एच थ्री ये हो गया अच्छा अभी हम सब पर लिख ले रहे हैं स्ट्रक्चर और फिर इसका नाम नाम के साथ इसका रीजन भी बता रहे हैं कि क्यों ज़्यादा स्टेबल है। तो बेंजाइल कार्बोकेटाइन इन सभी कर, ये बेंजाइल कार्बोकेटाइन है कार्बेनाइन ये है वाइनिल कार्बेनाइन ये है फेनिल कार्बेनाइन ये है साइक्लोप्रोपिल कार्बेनाइन ये है एथाइल कार्बोनाइन ये है प्रोपिल कार्बोनाइन प्रोपिल कार्बोनाइन ये है एक दो तीन चार एक चेन से बाहर है। तो आइसो नियो आइसो ये होगा आपका नाम चार है तो ब्यूटिल आइसो ब्यूटिल ठीक है? आइसोब्यूटिल कार्बेनाइन ये इसमें ये है आपका न्यू पेंटिल ये है साइक्लोब्यूटिल कार्बेनाइन ये है साइक्लोपेंटिल कार्बेनाइन ये इसमें रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सबसे ज़्यादा है इसलिए, ठीक है? यहाँ पे भी रेजोनेंस है, यहाँ पे रेजोनेंस है, लेकिन कह सकते हैं कि हिंड्रेंस है, ठीक है? हिंड्रेंस की वजह से ये कम स्टेबल है। उसके बाद से यहाँ पर एक ही इलेक्ट्रॉन देने वाला ग्रुप है, यहाँ पे एथाइल जो है बड़ा ग्रुप होने की वजह से यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, सब दो इलेक्ट्रॉन ग्रुप है, इसलिए कम स्टेबल है इससे। यहाँ पे तीन लोग दे रहे हैं और यहाँ पर क्या है, दोनों में हिंड्रेंस है, छोटा रिंग की वजह से यह ज़्यादा है, ठीक है। अब अगर देखा जाए ध्यान से तो अगर अल्फा पोजीशन पे कोई इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जैसे NO2 group हो गया, साइनाइड ग्रुप हो गया, हेलोजन हो गया, ये सब लगाया जाएगा तो कैसे इफेक्ट हो रहा है, तो इसका आर्डर होता है। पहली बात अल्फा पोजीशन पे लगाइए आप कि ये कार्बेनाइन है तो अल्फा पोजीशन पे ये सब ग्रुप लगाया जाए, NO2, ठीक है, सबसे स्ट्रॉन्ग NO2 group दिखाता है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है ये। फिर NO2 के बाद से R C O, R C O, ठीक है। फिर उसके बाद से है आपका C double O R, C double O O R. फिर उसके बाद से है एस ओ टू, ठीक है। फिर उसके बाद से है, इसको एस ओ टू लिख दे रहे हैं, शेप नहीं बना रहे हैं। फिर उसके बाद से साइनाइड ग्रुप है, फिर उसके बाद से सी ओ एन एच टू है एमाइड, फिर उसके बाद से है आपका हेलोजन, और फिर उसके बाद से हाइड्रोजन और एल्किल लगा देंगे तो वो डिस्टेबलाइज हो जाएगा, वो स्टेबल नहीं होगा, ठीक है। जैसे अगर हम किसी carbanion के साथ अल्फा पोजीशन में हम लगा दिए हैं NO2 और उसी carbanion के साथ अल्फा पर लगा दिए हैं हेलोजन, तो इन दोनों में यह ज़्यादा हमारा, अ, स्टेबल होगा इन कंपेरिजन टू इसके, क्योंकि NO2 के जो इलेक्ट्रिक पावर होती है, खींचने की क्षमता होती है, वह हेलोजन से ज़्यादा होती है। समझ आया आपको स्टेबिलिटी? I hope समझ आया होगा। अब हम लोग चल रहे हैं रिएक्शन ऑफ carbanion. Carbanion कौन सा कौन सा रिएक्शन देता है पढ़ना है तो रिएक्शन तो हम ऑलरेडी एक अलग बना चुके हैं, जिसमें, अ, उस रिएक्शन में परकिन रिएक्शन है, अ, हेकमान है, उसमें क्लाइसन कंडेंसेशन है, माइकल एडिशन है, ये सब रिएक्शन उसमें पढ़ाया गया है। तो ये सब रिएक्शन पढ़ लीजिएगा, जनरल रिएक्शन पढ़ाया जा रहा है। पहला रिएक्शन विथ इलेक्ट्रोफाइल और दूसरा एडिशन रिएक्शन देता है। तो मान लीजिए कोई एल्किल carbanion है और हमने कोई इलेक्ट्रोफाइल, इसमें ये आपका इसके ऊपर प्लस चार्ज आएगा तो ये इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक है, और यह न्यूक्लियोफाइल बनेगा। तो आर जो है वो अटैक करेगा इलेक्ट्रोफाइल पे और ये निकल जाएगा, तो ये बन जाएगा आपका आर सी एच थ्री और क्लोरीन एनायन के रूप में निकल जाएगा। फिर एक और एग्जांपल देखिए, R C double one O और सी एच टू माइनस, और ये अभिक्रिया हम करा रहे हैं ब्रोमीन पे, तो एक ब्रोमीन पे प्लस पॉजिटिव और माइनस पॉजिटिव मान, मान सकते हैं, बॉन्ड टूटेगा होमोलिटिक क्लीवेज के हिसाब से, ये अटैक करेगा, ये निकल जाएगा। तो R C double one O C H two B R और ब्रोमीन माइनस के रूप में निकल जाएगा, ठीक है। अब एडिशन रिएक्शन देखते हैं। तो जो कार्बोनायन होता है वह कार्बोनिल ग्रुप को ऐड करता है, ठीक है। पहले तो हम लोग इससे बनाएँगे carbanion, तो ओ एच आया, एच दिखा है, एच को निकाल ले गया, इस एच को निकालेगा, इसको नहीं, एच दिखा है तो एच को निकाल गया तो एच टू ओ के रूप में निकल गया। इसको ऐसे भी कर सकते हैं, ओ एच अटैक किया, इसको यहाँ देख चला गया एच टू ओ के रूप में, तो ये हो गया सी या दो हाइड्रोजन, इस पे आ गया माइनस चार्ज, ये सी डबल वन ओ और एच। अब फिर ये अटैक करेगा इसी के एक मालिक्यूल पर, C S three C double one O H, तो ये अटैक करेगा यहाँ पर, ठीक है, कार्बन पे, और यहाँ पे, क्योंकि कार्बन जो है पार्शियली पॉजिटिव चार्ज होता है यहाँ पे। तो पार्शियली पॉजिटिव चार्ज पे अटैक कर दिया, अटैक किया तो क्या हुआ, ये यहाँ अटैक किया, ये यहाँ से निकल गया। बाकी क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना है। ये सी एच थ्री हो गया, ये सी हो गया, और इसके बगल में एच है और ओ पे आ गया माइनस चार्ज, बाकी ये उससे जोड़ दीजिए तो C H two C double one O H, ठीक है। फिर आगे जो रिएक्शन है वो होगा, वो उससे हमको मतलब नहीं है। आगे क्या होगा, अगर इसका हम हाइड्रोलिसिस करा रहे हैं फिर से, तो हाइड्रोलिसिस कराएंगे तो ये एक प्रकार का, अ, एल्डोल रिएक्शन है। क्लास बारह में हम आप लोगों को पढ़ाएंगे, एल्डोल रिएक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। तो इसका यहाँ से अगर हाइड्रोलिसिस कराया जाएगा एच टू ओ के साथ, H plus O H minus, तो एच प्लस आएगा इसके साथ जुड़ जाएगा, ओ एच इसको निकाल के लेके चला जाएगा, ठीक है। ओ एच इसके साथ और एच इसके साथ आ गया, तो ये हो गया सी एच थ्री सी और ये हो गया ओ एच, और ये तो खत्म हो गया, तो ये हो गया C H two C double one O H, aldol, ये एल्डोल है। इस पे एक, अ, बीटा पोजीशन पे beta hydroxy aldehyde, beta hydroxy aldehyde, alpha beta पे हाइड्रोक्सी और एल्डिहाइड या कीटोन को हम बोलते हैं एल्डोल। तो एल्डोल रिएक्शन है। तो बाकी हमारा कार्बेन, carbanion समाप्त हो गया। और भी carbanion में रिएक्शन है, जैसे पर्किन रिएक्शन हो गया, डेकमान हो गया और माइकल एडिशन हो गया, ये सब ऑलरेडी पढ़ाया जा चुका है। एक अलग, अ, लेवल, अ, इसमें कह सकते हैं प्लेलिस्ट बनाया गया है, अ, रिएक्शन ड्यू टू carbanion और रिएक्शन ड्यू टू कार्बोकेटायन भी बनाया गया है, जिसमें Wagner Meerwein, pinacol, pinacolone, dienone phenol, Tafenau Job reaction, Wheeler Villiger oxidation, ये सब उसमें है। तो आप उसको देख लीजिएगा और रिएक्शन के बारे में पढ़ने के लिए। अब हमारा अगला टॉपिक जो है वो अगले वीडियो में हम लोग फ्री रेडिकल के बारे में पढ़ेंगे। लाइन बाय लाइन पढ़ते आ रहे हैं, अब बचा कार्बन फ्री रेडिकल, तो वो अगले वीडियो में पढ़ा जाएगा।